हेलो एवरीवन, मैं विपांशी गोस्वामी। आज का डेट है 29 June 2020। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं जो आज के Current Affairs है, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन मिल सके। और हमारा जो वेबसाइट जो है Study Rise का, उसको हाल ही में लॉन्च किया गया है, जिसमें आपको 2020 के जो Current Affairs है मार्च, अप्रैल और मई के, उसके सभी के कंपाइलेशंस मिल जाएंगे। और धीरे-धीरे यहाँ जो है आपको जो हमारे जो वीडियोस या इन्फॉर्मेशन अपलोड किए जाते हैं चैनल पे, उन सभी के कंपाइलेशंस मिलना शुरू हो जाएगा। तो इसको जो है चेक करना मत भूलिएगा, क्योंकि इसका लिंक मैंने नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया गया, अ, दिया है। और इसको अगर ख़रीदना चाहते हैं तो आप खरीद भी सकते हैं, क्योंकि यहाँ अभी सेल चल रही है, बहुत ही कम रेट में ये आपको उपलब्ध होगा। तो प्लीज़ इसको चेक करना मत भूलिएगा। और चलिए आज की डिस्कशन की तरफ आगे बढ़ते हैं। आज का पहला जो टॉपिक है, दिल्ली गवर्नमेंट ने जो है अभी 20,000 पीपल के जो सेरो सर्वे है उसको स्टार्ट किया है, तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो 27 June 2020 को सेरोलॉजिकल सर्वे जो है दिल्ली में स्टार्ट हुआ है। और ये जो सर्वे जो है अभी as many on as many as 20,000 households जो है दिल्ली में, उन पर एक रैंडम बेसिस पर कंडक्ट किया जाएगा। और इसमें जो है अभी बिलो 18 इयर्स ऑफ एज जो इंडिविजुअल्स है वो भी शामिल होंगे। और union ministry of home affairs जो है उन्होंने ये घोषणा किया है कि 27 June और 10 जुलाई 2020 के बीच में पूरे दिल्ली में जो है इस ये जो सेरोलॉजिकल सर्वे है इसको कंडक्ट किया जाएगा। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। Then next जो टॉपिक है वो है उत्तर प्रदेश के जो गवर्नमेंट है वो अभी एक जो स्पेशल सिक्योरिटी फोर्स है इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी के लिए उसको फॉर्म करने वाले हैं। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है, उसको स्थापित करने वाले हैं, तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो उत्तर प्रदेश के जो स्टेट गवर्नमेंट है उन्होंने ये डिसाइड किया है कि अभी जो कि courts, metro rail, airports, industrial establishments, banks and other organisation जो है स्टेट में सभी जो ऑर्गेनाइजेशंस जो है तो उन सभी को सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए एक जो डेडिकेटेड सिक्योरिटी फोर्स है उसको, अ, स्थापित करेंगे। और उत्तर प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ है उन्होंने अभी ऑफिशियल्स को भी ये निर्देश दिया है कि वो Uttar Pradesh special security force UPSSF को जो है इस पर्पोज के लिए, इस पर्पोज के लिए मतलब स्थापित करे। और ये जो फोर्स जो है वो अभी जो कि सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स है CISF, उसी के सिमिलर होगी। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। The next जो टॉपिक है वो है एट वन क्लिक इनिशिएटिव, जिसको अभी गुजरात गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है हाल में, तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है।
तो अभी 12,247 micro small and medium enterprises MSMEs and bigger industrial units जिसमें टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ भी शामिल है स्टेट में, उन सभी के लिए जो है गुजरात गवर्नमेंट ने अभी twenty six June two thousand seven twenty को एक जो ऑनलाइन कैश एड इनिशिएटिव है उसको लॉन्च किया है और इस इनिशिएटिव का जो नाम है एट वन क्लिक रखा गया है। और ये जो इनिशिएटिव जो है उसको अभी जो कि गुजरात के जो मतलब चीफ मिनिस्टर है विजय रूपानी, उन्होंने इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया था। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। The next जो टॉपिक है वो है Apollo Tyres commissions its Andhra Pradesh manufacturing plant. तो अभी जो कि state government of Andhra Pradesh and Gurugram headquartered Apollo Tyres Limited जो है उनके बीच में अभी जो कि एक जो 2016 memorandum of understanding MOU sign किया गया था, उसी के अनुसार कंपनी जो है वो अभी जो कि स्टेट के जो चित्तौड़ डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे अपना जो न्यू मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है उसको मतलब स्थापित करेंगे कंपनी। और ये जो फाउंडेशन स्टोन जो है इस मैन्युफैक्चरिंग प्लांट का उसको 9 जनवरी 2018 को आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर के द्वारा मतलब इसको लेट किया गया था, इसकी आधारशिला रखी गई थी। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। The next जो टॉपिक है वह है संकल्प पर्व जो है वो अभी प्राइम मिनिस्टर के द्वारा उनके उनके कॉल पर अभी मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर जो है मतलब इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो इंडियन मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने जो है ये 27 June 2020 को एक घोषणा किया है आ, कि अभी मिनिस्ट्री जो है उन्होंने ये डिसाइड किया है on the call of prime minister Narendra Modi कि ट्वेंटी एथ June से ट्वेल्व जुलाई 2020 तक एक जो two week long tree plantation campaign है जिसको संकल्प पर्व कहते हैं उसको सेलिब्रेट करेंगे। और इस इसको जो है अभी union minister of state for culture independent charge Pralhad Joshi के द्वारा इन्फॉर्म किया गया था। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। The next जो टॉपिक है वह nine year long dispute between Sudan, Ethiopia and Egypt, वो अभी एंड होने वाला है, उसका मतलब ख़त्म होने वाला है वो इन अपकमिंग वीक्स। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो 26 June 2020 को इथियोपिया के जो वाटर मिनिस्टर है उन्होंने ये कहा है अभी जो कि तीन जो कंट्रीज जो है Ethiopia, Sudan and Egypt over US dollar 4.5 billion worth giant Ethiopian Renaissance Dam एक जो कंसेंसस है उसको पहुंचाया गया है। और ये जो डैम जो है उसको अभी यूनिलेटरली इथियोपिया के द्वारा फिल नहीं किया जाएगा। और ये जो तीनों जो देश जो है इन तीनों देश के बीच में अभी एक जो कंटिन्यूअस निगोशिएशंस जो है over the year to reach an agreement चल रही थी। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। Then next जो टॉपिक है वो है डेक्सामेथासोन जो है उसको अभी क्लिनिकल मैनेजमेंट प्रोटोकॉल्स में ऐड किया गया है, तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है।
तो 27 June 2020 को Indian Ministry of Health and Family Welfare ने जो है अभी डेक्सामेथासोन के अंडर एक जो अपडेटेड, एक जो मतलब क्लिनिकल मैनेजमेंट प्रोटोकॉल का अपडेटेड, सॉरी, एक जो अपडेटेड क्लिनिकल मैनेजमेंट प्रोटोकॉल है डेक्सामेथासोन के अंडर उसको रिलीज़ किया है और it was advise as an alternative to methyl prednisolone. और बाद में जो है इसके अलावा मिनिस्ट्री ने जो है अभी ये कहा है कि डेक्सामेथासोन जो ड्रग जो है उसको सिर्फ कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव पेशेंट्स के लिए ही यूज़ किया जाएगा और जिनको ऑक्सीजन सपोर्ट की ज़रूरत होगी और thus with an excessive inflammatory response. तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। द नेक्स्ट जो टॉपिक है वह है T P P A of U S dollar two point four billion जो है उसने अभी उसको अभी पाकिस्तान और चाइना के साथ पाकिस्तान ने इसको साइन किया है, तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो 25 June 2020 को एक जो थ्री ट्राइपराइट, ट्राइपरटाइट सॉरी एक जो ट्राइपरटाइट पावर परचेस एग्रीमेंट है टी पी पी ए, उसको अभी one thousand one twenty four megawatt Kohala hydro power project के कंस्ट्रक्शन के लिए साइन किया गया था। और एग्रीमेंट जो है उसको अभी जो कि government of Pakistan and Chinese company उनके बीच में इसको साइन किया गया था। China Three Gorges Corporation state owned company of Chinese government and government of Azad Kashmir part of Pakistan occupied Kashmir, मतलब पीओके के मतलब उन लोगों के बीच में इसको साइन किया गया था। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। देन नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है वर्ल्ड बैंक ग्रुप ने जो है अभी यूएस डॉलर 500 मिलियन को जो है स्टार्स प्रोग्राम के अंडर इसको अप्रूवल दी है, तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो 28 June 2020 को वर्ल्ड बैंक ग्रुप ने जो है घोषणा किया है कि अभी जो कि भारत में जो स्कूल एजुकेशन सिस्टम है उसके गवर्नेंस और क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए 24 June 2020 को अपने बोर्ड ऑफ एग्जीक्यूटिव्स के द्वारा अभी जो कि एक जो loan of US dollar 500 million approx rupees 3700 crore उसको अप्रूवल दिया गया है और गया था। और ये जो लोन जो है वो अभी जो कि 10 million teachers and 250 million school students है across 1.5 million schools in 6 states of India उनको बेनिफिट पहुंचाएंगे। और ये जो लोन अप्रूव जो है वो अभी जो कि 10 million teachers and 250 million school students है across 1.5 million schools in 6 states of India उनको आ, मतलब बेनिफिट पहुंचाएंगे। और 6 जो इंडियन स्टेट्स जो है वो है राजस्थान, उड़ीसा, केरला, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश एंड महाराष्ट्र। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। द नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप जो है उन्होंने अभी एक जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर है उस पर साइन किया है। तो US dollar sorry US president Donald Trump जो है उन्होंने 26 June 2020 को अभी एक जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जो है ताकि जो monuments and statues from vandalism जो है उन मतलब देश के नेशन के जो मॉन्यूमेंट्स और स्टेच्यूज ऑफ वैंडलिज्म है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए ये जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर है उस पर साइन किया है। और ट्रंप ने जो है अभी ट्वीट करके ये अनाउंसमेंट किया है कि उन्होंने जो है एक जो बहुत ही स्ट्रॉन्ग एग्जीक्यूटिव ऑर्डर है उस पर साइन किया है to protect American monuments, memorials and statues to combat recent criminal violence. और उन्होंने ये घोषणा किया है कि इस तरह का जो एक्ट जो है वो अभी जो कि लॉन्ग प्रिजन टर्म्स है उसको अट्रैक्ट करेगी। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। द नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है 29 June, जिसको नेशनल स्टेटिस्टिक्स डे के तौर पे मनाया जाता है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी <clears throat> जो एवरीडे लाइफ में जो है स्टेटिस्टिक्स को यूज़ को पॉपुलराइज करने के लिए, यानी कि लोकप्रिय बनाने के लिए हर साल जो है 29 June को नेशनल स्टेटिस्टिक्स डे डे के तौर पे मनाया जाता है 29 June को। और 29 June, the day 29 June was chosen to acknowledge acknowledge the invaluable contributions made by Professor Prashant Chandra Mahalanobis in establishing the national statistical system. 29 June जो है वो बर्थ एनिवर्सरी है प्रोफेसर पीसी महालानोबिस के, और नेशनल स्टेटिस्टिक्स डे जो है उसको अभी फर्स्ट टाइम के लिए 2007 में इसको मतलब सेलिब्रेट किया गया था। और वर्ल्ड स्टेटिस्टिक्स डे जो है उसको अक्टूबर ट्वेंटी को हर साल मनाया जाता है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। द नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड जो है उन वो अभी जॉइंटली जो कि फीफा वुमेंस वर्ल्ड कप 2023 है उसको होस्ट करेंगे। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी फीफा वुमेंस वर्ल्ड कप 2023 जो है उसको अभी ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के द्वारा होस्ट की जाएगी। और ये जो अनाउंसमेंट जो है federation of international football associations on twenty fifth June 2020 को किया गया था इसके अनाउंसमेंट। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो आज के लिए इतना ही है। कल हम फिर मिलते हैं नए Current Affairs के साथ। तब तक के लिए जो है हमारा जो चैनल है उसको देखते रहिएगा, Like Share और Subscribe करना प्लीज़ मत भूलिएगा, क्योंकि आपका ये जो सपोर्ट है वो हमें बहुत ही मोटिवेट करता है हार्डवर्क करने के लिए। और कोई अगर सुझाव हो तो कमेंट करना प्लीज़ मत भूलिएगा, और हमारे वेबसाइट को चेक करना प्लीज़ मत भूलिएगा। So please keep watching our videos, like share and subscribe. Take care. जय हिंद।